किसी ने सची कहा है कि कौन कहता है कि काम्याबी सिर्फ किस्मत तै करती है अगर इरादों में दम हो तो मंजिले खुदवखुद जुका करती है ऐसे ही कुछ मजबूत इरादे थे रेलवे स्टेशन पर कूली का काम करने वाले आईएस ओफिसर श्रीनाथ के जिन्होंने अपने घर के जिम्मेदारियों को उठाने के साथ अपनी किस्मत को भी खुब आश्माया और अंत में देश की सबसे कठिन यूपीएस से परिक्षा को पास कर आईएस ओफिसर बन गए पर कई तरह की बहाने बनाते हैं या फिर कई तरह की शिकायटे करते हैं इन में से अधिकतर लोगों को आपने देखा होगा कि वे संसाधनों की कमी को खुद के काम्याब न होने की वज़ा बताते हैं उनका मानना होता है कि अगर उन्हें सारी सुकसुवधाय मिली होती तो वे यकीनत जीवन में सफलता हासिल कर लेते हैं हाला कि स्रिनात इन लोगों में से बिलकुल भी नहीं है उन्हें संसाधनों की कमी को लेकर कभी कोई शिकायट नहीं रही स्रिनात ने कभी भी अपने जीवन में संसाधनों की कमी को अपने काम्याबी के आड़े नहीं आने द वहीं आपको बता दें कि जैसे देश भर में लाखो लोग UPSC की परिक्षा देते हैं और अपनी किस्मत आश्माते हैं और उनमें से कुछ प्रतिशत छात्रे ही इस परिक्षा को क्रैक कर पाते हैं और ओफिशर पद को हासिल कर पाते हैं लेकिन उसके लिए वे सभी छात्र कहीं न कहीं कोचिंग का सहारा लेते हैं और फीज के तौर पर लाखो रुपए अदा करते हैं लेकिन स्रिनाथ जैसे भी कुछ अभ्यार्थी होते हैं जो UPSC की कोचिंग के लिए इतनी फीज नहीं पे कर पाते हैं इसलिए वे सेल्फ स्टेडी के जरिये ही इस परिक्षा को पास करने का प्रयास करते हैं बता दें कि स्रिनाथ मूल रूप से केरल के एरना कुलम के रहने वाले हैं वे एरना कुलम रेलवे स्टेशन पर ही कूली का काम भी किया करते थी स्रिनाथ के पास इतने पैसे नहीं थें कि वे UPSC के तयारी करने के लिए किसी भी कोचिंग सेंटर की फीज दे सके ऐसे में उनके मन में यह बात आई कि वे बिना कोचिंग के इस कठिन परिक्षा को पास नहीं कर पाएंगे यही कारण था कि उन्होंने सबसे पहले केरल लोक सेवा आयोग की परिक्षा देनी का मन बनाया वहीं यहाँ कूली का काम करते थे और जब जब उन्हें समय मिलता था वे परिक्षा की तयारी करने लगते थे सच्ची लगन और महनत के जरिये स्रिनाथ ने किरल लोग सिवा आयोग की परिक्षा पास कर ली इस परिक्षा में सफलता हासिल करने के बाद स्रिनाथ की मन में यह खयाल आया कि वे रेलवे के फ्री वाइफाई की मदद और अपनी सच्ची लगन के जरीए UPSC की परिक्षा भी पास कर सकते हैं इसके बाद उन्होंने UPSC की परिक्षा की तयारी शुडू कर दी और कड़ी महनत और लगन से उन्होंने UPSC की परिक्षा पास कर मिशाल कायम कर दी है तो फिलाल के लिए इतना है आपको हमारे द्वारा दी गई जानकारी कैसे लगी हमें कमेंट कर जरूर बदाएं चानल को सब्सक्राइब करें फेस्बुक पेच को लाइक करें वीडियो देखने के लिए आपका शुक्रिया